राजकुमार राव और श्रद्धा कपूर स्टारर स्ट्री टू का बॉक्स अन्फिस पर कबजा जमा हुआ है। रिलीज के एक महीने बाद भी इस हॉरर कॉमेडी का क्रेज दर्शकों के सिर से नहीं उतरा है, जिसके चलते स्ट्री टू पांचवें हफते में भी करोडों में कारोबार कर रही है। फिल्म ने रिलीज के पहले दिन महा बंपर कलेक्शन किया था और इसके बाद तो इसने खूब नोट शापे। हालांकि अब पांचवे हफते में फिल्म की कमाई में तो गिरावट आई है, लेकिन ये अब भी करोडों में ही कलेक्शन कर रही है। 33 दिन तो इस फिल्म ने शाहरुक खान जवान के लाइफटाइम कलेक्शन को पच्छाड दिया और सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी फिल्म का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। वहीं स्त्री टू के अब तक के कारोबार की बात करें तो ट्रेड एनालिस्ट तरण आदर्श के आंकडों के मुताबिक फिल्म ने रिलीज के पहले हफते में 307.80 करोड कमाई थे। दूसरे हफते में स्त्री टू का कलेक्शन 145.80 करोड रहा। तीसरे हफते में हॉरर कॉमेडी ने 72.83 करोड का कलेक्शन किया। चौथे हफते में स्त्री टू ने 37.75 करोड की कमाई की थी। वहीं पांचवें फ्राइडे स्त्री टू ने 3.60 करोड, पांचवें शनिवार 5.55 करोड, पांचवें रविवार 6.85 करोड, पांचवें सोमवार 3.17 करोड और पांचवें मंगलवार 2.65 करोड की कमाई की इसके बाद स्त्री 2 की 34 दिनों की कुल कमाई 586.00 करोड रुपे हो गई वहीं सैकनिल की अरली ट्रेंड रिपोर्ट के मुताबिक स्त्री 2 ने रिलीज के 35 वे दिन यानि 5 वे बुद्धवार को 2.00 करोड का कलेक्शन किया है इसी के साथ स्त्री 2 की 35 दिनों की कुल कमाई अब 588.00 करोड रुपे हो गई है